KKN अल्फाज का ये नया अंदाज आपके लिए अब सीधे सीधे पंक्तियों से जोड़ता हूं, सुनिएगा। अपने ही चौकीदार का आप Catch लोगे क्या, अपने ही चौकीदार का आप Catch लोगे क्या, राफेल लाने वालों को उखाड़ फेंक दोगे क्या, राफेल लाने वालों को उखाड़ फेंक दोगे क्या, पाकिस्तान की आप तरफदारी करते हो, पाकिस्तान की खूब तरफदारी करते हो, सत्ता के लिए देश आप बेच दोगे क्या, सत्ता के लिए देश आप बेच दोगे क्या।
वाह वाह, बिल्कुल। अक्सर आहिस्ते से आकर सपनों में दखल वो देती है, अक्सर आहिस्ते से आकर सपनों में दखल वो देती है, ना चाहते हुए भी मेरे साथ खूब वो रोती है, ना चाहते हुए भी मेरे साथ खूब वो रोती है।
क्या बात है, क्या बात, खूब वो रोती है,
रास्ते अलग हो जाते हो बेशक सुबह में, रास्ते अलग हो जाते हो बेशक सुबह में, मगर रात में मेरे साथ ही वो होती है, मगर रात में मेरे साथ ही वो होती है।
क्या बात, क्या बात है। वोट के लिए ये आपका प्लान गेम है, वोट के लिए ये आपका प्लान गेम है, वीरों के पराक्रम पे लगाया क्लेम है, वीरों के पराक्रम पे लगाया क्लेम है, सबूत मांगकर दुश्मन देश को प्रसन्न कर दिया, आप बताओ ये कैसा देश प्रेम है, आप बताओ ये कैसा देश प्रेम है।
वाह वाह। दूसरों से सीखा खुद पे आजमाने के लिए, दूसरों से सीखा खुद पे आजमाने के लिए, प्यार होता है निभाने के लिए, ये प्यार होता है निभाने के लिए।
क्या बात, खुद पे आजमाने के लिए,
जमाने बेशक रुलाते आए हैं आशिक को, जमाने बेशक रुलाते आए हैं आशिक को, मगर ताजमहल बना उन्हें दिखाने के लिए, मगर ताजमहल बना उन्हें दिखाने के लिए।
क्या बात। एक पेशेंट तो डॉक्टर की फीस सुनकर ही दम तोड़ दिया। इसका कारण यह था कि वो हार्ट का पेशेंट था। बाद में डॉक्टर को पता चला कि ये हार्ट का पेशेंट है। पंक्तियां समर्पित करता हूं, सुनिएगा। झाड़ू वाली पार्टी भी स्वच्छ पार्टी ना रही, झाड़ू वाली पार्टी भी स्वच्छ पार्टी ना रही।
पार्टी ना रही।
आप समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूं। झाड़ू वाली पार्टी भी स्वच्छ पार्टी ना रही, जिस कांग्रेस से लड़ते थे वो करप्ट पार्टी ना रही। सत्तर में से सड़सठ जीते फिर भी भरोसा नहीं, क्योंकि मफलर भी गायब है और खांसी भी ना रही, मफलर भी गायब है और खांसी भी ना रही।
वाह वाह।
आंखें नम ना होने दिया उनके जाने के बाद भी।
क्या बात।
एक लड़के के साथ प्यार में धोखा होता है, उसके जीवन में कुछ अच्छा नहीं होता है, तब जो होता है उसको कविता के माध्यम से मैं बताता हूँ।
आप हमेशा प्यार की बात करते हैं, ऐसा नहीं लग रहा?
बिल्कुल प्यार की बात कर रहे हैं।
स्वागत।
और मैं कहता हूं कि आंखें नम न होने दिया उनके जाने के बाद भी, आंखें नम न होने दिया उनके जाने के बाद भी, खुशियां कम न होने दिया हार जाने के बाद भी, ख्वाहिश एक बची थी उनसे मिलने की, ख्वाहिश एक बची थी उनसे मिलने की, मगर उन्हें ना कह पाया आज भी, मगर उन्हें ना कह पाया आज भी।
क्या बात, क्या बात, वाह, उनसे मिलने की क्या बात है। उनके लिए हमने घर बार छोड़ दिया, उनके लिए हमने घर बार छोड़ दिया, अपनी संस्कृति और संस्कार छोड़ दिया, अपनी संस्कृति और संस्कार छोड़ दिया। अपनी बात मैं नहीं कह रहा हूं, मैं किसी और की बात कर रहा हूं, आप भी समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। अपनी संस्कृति और संस्कार छोड़ दिया, सिर्फ वो ही बची थी मेरी जिंदगी में, सिर्फ वो ही बची थी मेरी जिंदगी में, आखिर में वो नागिन मुझे ही छोड़ दिया, आखिर में वो नागिन मुझे ही छोड़ दिया।
वाह वाह। जी उठा था एक बार फिर उनके आने से, जी उठा था एक बार फिर उनके आने से, कभी ना सोचा कि ये हाल होगा उनके जाने से।
क्या बात है, उनके आने से, क्या बात
जी करता है चुरा लूं उन्हें अपने ही ख्वाबों से, जी करता है चुरा लूं उन्हें अपने ही ख्वाबों से, मगर अफसोस न बना ऐसा कुछ भी बनाने से, मगर अफसोस न बना ऐसा कुछ भी बनाने से।
है, वाह, बनाने से। पब्लिक में कलाकारों की खूब मांग है। अभी चुनाव के मैदान में बड़े-बड़े कलाकारों को बुलाया जाता है, स्टार प्रचारकों को बुलाया जाता है प्रचार करने के लिए, और इसके बावजूद एक कलाकार का अपमान होता है, तब मैं ये पंक्तियां लिखता हूं। पब्लिक में कलाकारों की खूब मांग है, दुनिया की संस्कृति में भारत का नाम है, दुनिया की संस्कृति में भारत का नाम है। निरहुआ को आपने नचनिया कहा, निरहुआ को आपने नचनिया कहा, ये तो दुनिया के कलाकारों का अपमान है, ये तो दुनिया के कलाकारों का अपमान है।
वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कार्यक्रम अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।